अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक ठाक होंगे। आज मैं आपके साथ share करूंगी बहुत ही मज़ेदार spring rolls की रेसिपी जो आप काफ़ी सारी क्वांटिटी में बना के फ्रीज़ करें और जब दिल करे निकाल के फ्राई करें और इंजॉय करें। तो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें सबसे पहले चिकन बनानी है। तो यहाँ पे मैं टू टेबल स्पून ऑयल को गर्म कर रही हूँ। इसमें हम डालेंगे लहसुन का पेस्ट और इसको थोड़ा सा सौटे करेंगे। लहसुन थोड़ा सा कुक हो जाएगा तो फिर इसमें हम चिकन डालेंगे। आधा किलो मैंने चिकन ली है बोनलेस, इसको हम शामिल कर देते हैं और इसमें हम कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। नमक डाल रहे हैं हस्ब ज़ायका, ब्लैक पेपर पाउडर, टिक्का मसाला मैं डाल रही हूँ, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, विनेगर और सोया सॉस। इन सब चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। इसकी बुनाई अभी नहीं करेंगे, अभी मैं इसको कवर करके कुक होने दूंगी। चिकन पानी छोड़ेगा, उसको हम अच्छी तरह से ड्राई कर देंगे और जब इसका पानी खुश्क हो जाएगा तो अच्छे से चिकन गल चुकी होगी। उसको फिर ठंडा करके आप चाहें तो इसी के छोटे छोटे पीसेस करके उसको यूज़ कर दें या फिर श्रेड करके यूज़ करें। मैं इसको ठंडा करके हल्का सा श्रेड कर लूँगी चॉपर में डाल के, उसके बाद मैं इसको यूज़ करूँगी। और अब हम अपनी vegetables प्रिपेयर करेंगे। तो एक कढ़ाई में मैं ऑयल गरम कर रही हूँ और इसमें उसी तरह से लहसुन डालेंगे, थोड़ा सा इसको सौटे करेंगे। अब इसमें हम कुछ vegetables डालेंगे। जूलियन कटी हुई गाजरें हैं एक पाव, एक पाव शिमला, इसको भी जूलियन में कट कर दिया है, और बंद गोभी ये भी एक पाव है, इसको बारीक बारीक स्लाइसेस में काट के इसमें डाल दिया है। और इन सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। इसको हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे कुक करेंगे ताकि vegetables अपना पानी ना छोड़ें। और इसी के साथ अब इसमें हम शामिल कर रहे हैं स्प्रिंग अनियंस। चार से पाँच अदद मैंने स्प्रिंग अनियंस लिए हैं, उसको बारीक बारीक चॉप करके इसमें शामिल कर दें और इनको अच्छी तरह से हम मिक्स कर देंगे। अब इसमें कुछ सीजनिंग शामिल कर देते हैं। नमक है हस्ब ज़ायका, काली मिर्च का पाउडर है, वाइट पेपर पाउडर है और चाट मसाला। ठीक है, मैं इसमें विनेगर या सोया सॉस ऐड नहीं कर रही हूँ, वरना सब्जियाँ अपना पानी छोड़ेंगी और ये सौगी हो जाएंगी। इनको हम मिक्स कर देते हैं और vegetables हैं इनको हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे। अगर आप इनको ज़्यादा पकाएंगे तो ये सौगी हो जाएंगी। हमें इनको सौगी नहीं रखना, इनको क्रंची रखना है। सो एक से दो मिनट के अंदर अंदर हमने इसकी फ्लेम ऑफ कर देनी है। ठीक है, अब इसमें हम क्या करेंगे, कॉर्न ऐड करेंगे बिल्कुल लास्ट में। ये बॉइल्ड कॉर्न है, स्वीट कॉर्न आप टिन वाले भी यूज़ कर सकते हैं। और ये जो श्रेडेड चिकन थी वो इसमें शामिल कर देंगे और बस इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और फ्लेम ऑफ कर देंगे, क्योंकि इसमें जो कॉर्न डाल रहे हैं वो भी कुक्ड है और चिकन भी कुक्ड है।
तो ये हमारी फिलिंग तैयार हो चुकी है। इसको हम साइड पे रख देंगे, ठंडा होने देंगे। जब रूम टेम्परेचर पे आएगा तो फिर इसको हम यूज़ करेंगे। तो इसको मैं कवर कर रही हूँ, लेकिन किसी छलनी से कवर कर दें ताकि इसके अंदर जो भी मॉइस्चर है वो निकल जाए। तो अब ये मिक्सचर ठंडा हो चुका है, इसको मैंने निकाल दिया है एक बॉक्स में और यहाँ पे मैंने पेस्ट बनाया है मैदा और पानी डाल के एक थिक सा पेस्ट बना दिया है। इससे हम बाइंडिंग करेंगे अपने रोल्स की। तो रोल्स के जो रैपर्स होते हैं वो बड़े साइज़ के होते हैं, उनको मैंने बीच में से कट कर दिया है, हाफ़ कर दिया है ताकि थोड़े छोटे साइज़ के रोल बने, दिखने में भी अच्छे लगते हैं, सर्विंग में भी अच्छे लगते हैं और बहुत बड़े रोल्स फ्राई करना भी मुश्किल हो जाता है, उनकी फिलिंग भी बहुत ज़्यादा डलती है। तो मैं हाफ़ करके बना रही हूँ, बहुत ही क्यूट छोटे से रोल्स बनते हैं, आप अपने गेस्ट को भी सर्व कर सकते हैं, दिखने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो इस तरह से मिक्सचर को अंदर करके हमने साइड्स को फोल्ड कर देना है। यहाँ पे मैं पेस्ट लगा रही हूँ ताकि इसकी अच्छे से बाइंडिंग हो जाए। ठीक है, ये देखें बहुत ही नीट और क्यूट सा रोल तैयार हो चुका है। इसी तरह से हम और रोल्स बना रहे हैं और इस पे दूसरी लेयर रखने से पहले मैं इस पे प्लास्टिक की शीट बिछा रही हूँ ताकि आपस में चिपके ना। जब भी आप रोल समोसे बनाएं थोड़े से गैप से रखा करें और बीच में प्लास्टिक की शीट रखा करें, उसको फ्रीज़ करें और फिर आप इसको बॉक्सेस में बंद करके रखें। तो इस तरह से आपके रोल समोसे आपस में कभी भी नहीं चिपकेंगे। इस क्वांटिटी से आपके आराम से तीन दर्जन से ज़्यादा रोल बन जाएंगे। तो मैं इनको फ्रीज़ कर रही हूँ और कुछ रोल्स को मैं आपको फ्राई करके दिखा रही हूँ। तो ऑयल को अच्छे से आपने गर्म कर लेना है, उसमें हम रोल्स डालेंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको कुक करेंगे ताकि एक अच्छा सा गोल्डन सा कलर भी आ जाए और क्रिस्पी भी बने। एक साइड से अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाएगा तो इसकी हम साइड चेंज करेंगे और फिर दूसरी साइड से भी जब कलर आ जाएगा तो इनको हम निकाल के सर्व करेंगे। और इन रोल्स को आप इजीली फ्रीज़ कर सकते हैं, ज़्यादा क्वांटिटी बना के फ्रीज़ करें, आपके रमज़ान में भी काम आएंगे और ईद के दिनों में भी आप इनको यूज़ कर सकते हैं। और बहुत ही अच्छा स्नैक बनता है। इसको आप इस लंच बॉक्स रेसिपीज़ भी अपने बच्चों को दे सकते हैं, बच्चे बहुत शौक़ से खाते हैं। और कभी-कभी मैं इनमें बॉइल्ड नूडल्स या पास्ता भी डाल देती हूँ तो और मज़े के बन जाते हैं। उसकी रेसिपी मैंने बनाई थी लास्ट ईयर, अगर आप वो चेकआउट करना चाहते हैं तो ऊपर लिंक से आप चेक कर सकते हैं। तो ये मज़ेदार से रोल तैयार हो चुके हैं, इनको हम निकाल देते हैं। तो इन गर्मा गर्म रोल्स को मैं सर्व कर रही हूँ हरी मिर्च की चटनी और केचप के साथ। हरी मिर्च की चटनी बहुत अच्छी लगती है रोल समोसों के साथ। अगर आप उसकी रेसिपी चाहिए तो आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं, बहुत मज़े की बनती है। तो चलिए इन रोल्स को ट्राई करते हैं। ये देखें, आपको इसमें चिकन भी नज़र आ रही है, vegetables भी नज़र आ रहे हैं, बहुत ही मज़े के रोल्स हैं, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, share कीजिए और ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मेरी दूसरी रमज़ान वीडियोस आप चेकआउट कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन से और यहाँ पे दिए हुए लिंक से। और मेरी तरफ से आप सबको रमज़ान मुबारक। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।